हेलो फ्रेंट सौगात आपका मेरा यूटुब चैनल गाइड मारशा करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे दोस्तो आज मैं बात करने वान हुआ हूँ पॉप लोन एप किस तरीका का एप है यहाँ पर लोन मिलता है कि नहीं मिलता है यहाँ से लोन लेना चाहिए कि नहीं लेना सकते हैं ऐसा इनका दावाए यहां से आप 3,000 से लेका साथ था तक का लोन ले सकते हैं टाइम भी आपको तीन महीने से बारा महीने तक कर देते हैं प्रोसेसिंग फीस क्या चार्ज करते हैं यह नहीं बताते आगे आपको मैं वीडियो में बताऊंगा और इनका जो अपी आ उनका range है 18% से 29.9% eligibility में ये कहते हैं कि आप Indian resident होने चाहिए आपकी जो उमर है वो 18 साथ से उपर होने चाहिए आपकी stable income होने चाहिए आपको यहां से loan लेने के लिए सबसे पहले से आपको download करना पड़ेगा अपना mobile number register करना पड़ेगा अपनी basic details देनी पड़ेगी जो documents है उसको देना पड़ेगा उसकी details देनी पड़ेगी इसके बाद loan आपके account में आ जाएगा और फिर आप उसको repair कर सकते हैं कुछ interest के साथ ऐसा इनका दावा है अब बात करते हैं लोगों का क्या कहना है क्या experience रहा जब लोगों ने इस app को download किया और loan लेने की कोशिश की जब लोग इस app को download करते हैं download करने एक बाद registration करते हैं अपना mobile number का उसके बाद जब details भरते हैं और फिर formalities पूरी करते हैं तो फिर वो eligibility में देखते हैं कितना amount मिल ला है अब तीन तरीका से काम होता है उनके साथ सबसे पहला ये कि वो लोग देखते हैं कितना amount है और amount कितना दिखाएगा 5000 रुपए 3000 रुपए यह उसकता और कुछ amount दिखाएगा अगर 5000 दिखाएगा तो 2350 आपके account में आएगा तो लोग जब apply कर देते हैं तो इसी तरह का amount आता है यानि half amount आता है उसके बाद ये high interest लगा कर double payment मांगते हैं यानि अब 5000 रुपएगा तो 5000 रुपएगा तो 5000 रुपएगा तो 3000 रुपएगा तो 3000 रुपएगा तो दोस्तों अब आप समझ सकते हैं कि ये आधा amount क्यों आ रहा है क्योंकि ये high processing fees charge कर रहा है लगबग 50% के करीब जो कि लोगों का कहना है और 7 दिन का time दिया था 7 दिन का और दूसरा तरीका क्या है दूसरा तरीका ये है कि eligibility दिखाया आपको loan नहीं लेना है आप exit करके वापस आगा है तो जबरदस्ती आपके account में पैसा डाल दिया जाएगा और फिर आपके पास message आएगा कि आपका loan approved हो गया है और double amount high interest लगा कर आपके साथ 7 दिन में मांगा जाएगा और last तरीका क्या है कि आपने नहीं apply किया तो कोई बात नहीं फिर भी आपके पास जबरदस्ती का फालतू का fake message आएगा और कहा जाएगा कि आपका loan approved हो गया है 7 दिन के अंदर अंदर आप pay कर देजिए वरना हम आपको परिशान करेंगे हमारे पास आपका data है आपकी contact list है जब आप इस आपको download करते हैं तो आपका data contact list सारी personal information के पास पहुँच जाती है फिर उसके बलबूते ये आपको repay करने के लिए force करते हैं ये कहते हैं कि हम आपकी contact list में गलस अलत message लिकर बेढ़ेंगे और आपको बदनाब करेंगे मटडी हैरस करेंगे blackmail करेंगे किसी तरीका से कि आप repay कर दें और लोग repay भी कर देते हैं इस चक्कर में आकर तो दोस्तों ये एक तरह का unsafe app है एक तरह का risky app है और अगर आप नहीं ये सोचा कि भाई हमने गलती से loan ले लिया आए अब हम इसको cancel कराने के लिए इनको message करेंगे contact करने की कोशिश करेंगे इनके जो page है उस पर सिफ एक email ID दीगे उस पर कोई response नहीं आएगा ना इनका कोई contact number है ना इनकी owner की कोई details है तो यहाँ cancel का कोई option नहीं है इनको आप से पैसे वसूलने है तो वो वसूलेंगे चाहे वो आपको बदनाम करके mentally Harris करके अप पैसा चार्ज करके और आप आप सोचिए कि आपको essay app को रिपे करना चाहिए जिसके पास आपके पास data है और बहुत essay app में तो ऐसा हुआ है कि लोगों ने रिपे कर दिया रिपे करने के बाद भी loan close नहीं होगा इस status update नहीं हुगा कि आपने रिपे किया फिर ये आप से पैसा माग रहे है तो दोस्तों इस तरह का app को मैं recommend नहीं करता अगर आप यहां से loan लेते हैं तो आप हमेशा परिशान रहेंगे आपको data जाएगा, time जाएगा, पैसा जाएगा आप mentally Harris हो जाएगे और कुछ नहीं होगा प्लीज मेरे वीडियो को शियर करें ताकि दूसरे लोग सतक हो सके और जा सकें कि loan apps के नाप पर क्या हो रहा है मेरे वीडियो को like करें, channel को subscribe कर दें ताकि इस तरह की latest updates आगे आपको मिलती रहें फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ तक कली good bye